गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन आज आप निकालेंगे भाषा अभ्यास और भाषा अभ्यास में योगशाला जो हमने चैप्टर पढ़ा था बेटा, उसमें आपको ये बताया गया था कि हम, हमें योगासन के द्वारा कितनी ही हम बीमारियों को अपने दूर रख सकते हैं। और ये एक स्टोरी के फॉर्म में बताया था जिसमें जिराफ डॉक्टर था और उसने ये योगासन शहर जाकर सीखा और फिर वहाँ पे अपने जंगल में आकर, अपने सोनावन में आकर उसने क्या करा था, योगशाला खोली थी और जो मुफ्त थी और उसमें सभी जानवर आए जिसमें से कि जो ये थे, क्या बोलते हैं, हाथी दादा थे, उनके पाँव में सूजन कम हो गई, कोयल की आवाज़ साफ़ हो गई, मोर अच्छे से नाचने लगा, है ना, और सभी जानवरों की सारी बीमारियाँ दूर हुई। तो इसलिए आपको भी हमेशा सुबह उठकर योगासन अच्छे से करना चाहिए। तो ये ही उसका कनेक्टेड उसका योगशाला का भाषा अभ्यास में चैप्टर है। एक्सरसाइज आपको करने के लिए दिए होंगी, दी हैं, उसको हम करेंगे। इन जानवरों को पहचानिए व इनके नाम लिखने। जानवरों को पहचान कर आप लिख सकते हैं। ये कौन है? हाथी, हाथी। ये कौन है? भेड़िया, भेड़िया, भेड़िया। और ये कौन है? हिरण। नहीं, ये है बकरी। देखो, है ना, बकरी, बकरी। ये हिरण है, ही र ण, हिरण। और ये कौन है? घोड़ा, घोड़ा, घोड़ा। और ये कौन है? खरगोश, ख र गो श, खरगोश। ग में ओ की मात्रा आई है, ठीक है। अब next page, page number sixty four. इन पक्षियों को पहचानिए व इनके नाम लिखिए। अब आपने इनको पहचानना है। ये कौन है? कौवा, पक्षी है ना, कौ आ, कौवा। फिर ये कौन है? कठफोड़वा, क ठ फो, ओ की मात्रा आ रही है, ड़, ड के नीचे बिंदी, वा, व में आ की मात्रा, कठफोड़वा, है ना। और ये कौन है? तोता। इसको वो क्या बोलते हैं? मिट्ठू भी बोलते हैं। तो ता, तोता। और ये क्या है? कोयल, को य ल, कोयल। ये कौन है? मोर, मो र मोर, म में ओ की मात्रा, और ये क्या है? चिड़िया। तो इसको कैसे लिखते हैं? चि ड़ी या, चिड़िया। ठीक है, अब नेक्स्ट पेज है, पेज नंबर सिक्सटी फाइव, समझ कर पूरा कीजिए, है ना। तो इसमें आपको रीडिंग करनी है और उस पर आपको पता लग जाएगा, एग्जाम्पल भी दी है कि हमें कैसे आगे एक्सरसाइज करनी है। एक तोता, जब एक होता है तो उसको तोता बोलते हैं, और जब चार होते हैं तो क्या बोलते हैं? तोते। तो ये क्या है? एक अनेक। एक किताब पांच किताबें, किताबें। फिर है एक बच्चा दो बच्चे, ब आधा च चे, बच्चे। एक रुपया तीन रुपये, रु प ये रुपये। एक औरत सात औरतें, सात औरत तो नहीं बोलते ना, औ र ते, औरतें। एक औरत सात औरतें। अब ये थोड़ी सी एक्सरसाइज बची है, फिर हमारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ये हम कल करेंगे। So thank you so much बेटा। नेक्स्ट डे तो पीरियड नहीं है ना हमारा, तो आज ही हम इसको कंप्लीट कर लेंगे, कल हमारा पीरियड नहीं है। दिए गए शब्दों के समान लय वाले शब्द चुनकर रिक्त स्थानों में लिखिए। यहाँ पे वर्ड्स दिए हैं, ये एक जैसे समान लय वाले, जिसमें से एक जैसी साउंड आती है। जैसे कच्चा तो क्या बनेगा? आधा च है ना, तो बच्चा। यहाँ पे पक्का, धक्का, लस्सी, रस्सी, छप्पर, खप्पर, बल्ला, हल्ला। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, दिए गए वाक्यों में विपरीत शब्दों पर घेरा लगाइए। खरगोश तेज दौड़ता है, कछुआ धीरे। तो ये एक दूसरे के विपरीत हुए हैं, उल्टे शब्द हैं ये। यह गुलाब खिला हुआ है पर गेंदा मुरझा गया है। खिला और ये गेंदा क्या हो गया? मुरझा गया है, एक दूसरे के ऑपोजिट। मैंने तो धीरे से मारा था पर जोर से लग गया। तो धीरे और जोर। देखने में यह किताब भारी लगती है पर है हल्की। तो क्या आएगा? भारी और हल्की। पहाड़ से उतरना आसान है पर चढ़ना मुश्किल। तो ये क्या आएगा? उतरना और चढ़ना, इसको सर्कल कर देंगे।
और ये है आसान और ये है मुश्किल, ठीक है। तो ये सारे क्या हो गए? एक दूसरे के विपरीत शब्द। तेज, धीरे, खिला, मुरझाना, धीरे, जोर, भारी, हल्की, उतरना, चढ़ना, आसान, मुश्किल। Now take out page number sixty six. वह रास्ते में ही सो गया। अब ये क्या है? चित्रों को देखकर कहानी समझिए और नीचे लिखे वाक्यों को सही क्रम में लिखिए। ये देखो, ये क्या कर रहे हैं? ये कछुआ और खरगोश की आ, क्या हो रही है? रेस हो रही है और भागते भागते खरगोश आगे चला गया, कछुआ पीछे रह गया। ये देखकर कि मैं बहुत आगे हूँ तो खरगोश कहने लगा चलो मैं आराम कर लेता हूँ, कछुआ तो बहुत धीरे चलता है। तो खरगोश यहाँ पर सो गया, लेकिन कछुआ कछुआ चलता ही रहा। फिर क्या हुआ, जब उसकी आँख खुली, उसने देखा तो कर, तो कछुआ तो उससे बहुत आगे निकल गया था। धीरे धीरे चलता वो, उसको नींद आ गई तो वो सो गया, कछुआ बहुत आगे निकल गया और कछुए की जीत हो गई, है ना। तो यहाँ पे लिखा है वह रास्ते में ही सो गया, आखिर में कछुआ जीत गया, कछुआ धीरे धीरे चलता रहा, कछुए और खरगोश ने साथ साथ दौड़ना शुरू किया है, खरगोश बहुत आगे निकल गया, है ना। तो सबसे पहले क्या आएगा? खरगोश और खर, कछुए और खरगोश ने साथ साथ दौड़ना शुरू किया है। ये पहली पिक्चर है ना, ये वाली, तो इसमें वन लिख देंगे हम। पहले यहाँ पे, यहाँ पे क में ये, ये लिखेंगे आप, इसको क लिख लो। फिर क्या है, ये खरगोश देखो बहुत आगे निकल गया ना, तो यहाँ लिखेंगे खरगोश बहुत आगे निकल गया, ये ख। फिर वह रास्ते में ही सो गया, ये ग। और क्या हुआ, कछुआ जो था वो धीरे धीरे चलता रहा, कछुआ धीरे धीरे चलता रहा, क ख ग घ, आखिर में कछुआ जीत गया, ये य। तो ये आप अपने आप लिख लेंगे खरगोश और कछुए की स्टोरी का आगे क्रमानुसार हमने ठीक लिख दिया है। सो ये आप अपने आप क से यहाँ तक लिखेंगे। So thank you so much बेटा।